नेक्स्ट कुशन यह कि, इन LINE इंडक्टर में FOME COMPOND को उठाकर ब्रांच तक पहुंचाने का करिया कुन करता है। इन LINE जो इंडक्टर होता है, यानी किसी line के बीच में इंडक्टर का प्रयोग किया जाएगा, उसमें foam compound को उठाकर उस hose में ले जाने के लिए बीच में जो प्रयोग की जाते हैं उसे क्या कहते हैं क्या उसको napset tank कहते हैं, delivery hose कहते हैं, pick up tube कहते हैं, branch कहते हैं दोस्तो इसका बिल्कुल right आपका होगा pick up tube और जिनका pick up tube नहीं देखा हुआ वो देख लीजिए यह होता है inline inductor, यह जो आपको दिखाई दे रहे हैं, tube यह जो आपको दिखाई दे इसको बोलते है pick up tube जो foam compound को उठाकर कहां तक देता है, hose तक पहुंचाने का कार्या करता है foam compound आनि जो foam, यानि जाग को बनाने के लिए जो chemical होता है इसको बोलते है foam compound जो पानी के साथ मिक्स करके आगे branch के माद्यम से foam निकलता है, जाग निकलता है, समझ में आई बात, ठीक है, चलिए भी next question